असलाम अलेकुम एब्रीवान दिस इस हमास सयदन यूर वाचिंग मेंस स्टाइल फूड जहां हम बात करते हैं मेंस फैशन गुरूमिंग और स्टाइल के बारे में अगर आप ये चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नोटिफिकेशन बेल को आउन किजेगा ताकि आप सबसे पहले मेरे आने वाली वीडियो को देख सकें जहां आपका ड्रेस बहुत इंपोर्टन्ट रोप ले करता है आपकी परसनालिटी को शौफ करने के लिए उसी तरह जूते भी जो है उसका बहुत एहम हिस्सा है जिनको हम इग्नोर नहीं कर सकते कहते हैं कि जो लोग जो है सबसे जादा लाशाओरी तोर पर जो चीज नोट करते हैं आपके आउटफिट में वो जूते होते हैं रिसर्च से भी यह बात साबित हुई है फिमेल जो है सबसे जादा जिस चीज को पसंद करती है आपके आउटफिट में वह आपके जूते होते हैं आज की वीडियो का मकसद यह है कि अगर आप जो है वो प्रेशान है कि यार के वाडरो बिल्ड करनी है सबसे पहले कौन से जूते परचेस किये जाएं और ऐसे जूते परचेस किये जाएं जो के वन टाइम इंवेस्टमेंट हो तो आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे स्टाइल के बारे में बताऊंगा जो कि वर्स्टाइल हैं क्लासिक हैं टाइमलेस हैं और फोरेवर हैं बाद जब ऐसा होता है कि हम बहुत जादा शूत परचेस कर लेते हैं और वह मारे काफी आउटफिट के साथ कंबाइन नहीं हो पाते काफी फंक्शन हम उनसे अटेंड का एंगे दोनों ही कर सकते हैं उस पर शेडिवू की पहचान उसके लेसिंग शिस्टं मैं बडीजाते हैं अगरwo वो उसके साथ closed होता है, उसके साथ stitch किया जाता है, अलाइदा से उसके जूते के ऊपर ने stitch किया जाता है, इसलिए उसको Oxford shoes कहते हैं, जब formal occasions की बात की जाए तो हम Oxford shoes को prefer करते हैं, और Oxford shoes को ही पहनते हैं, तो सबसे पहले अपना जूतों का style चेंज करें और Oxford style जो है वो अपनी shoes की पहचान उसके open lacing system से होती है, उसका lacing system जो है उसके जूते के ऊपर जो है अलाइदा से उसके stitching होती है, इसलिए उसको open lacing system कहते हैं, अगर derby जो है वो दूसरे materials में हो, जैसे sweat leather में हो तो वो और ज्यादा elegant और stylish look देते हैं, नमबर थर्ड जो है वो है ब्रोग्स, ब्र Derby और Oxford दोनों ही हो सकते हैं, यह समझें, यह एक decorative edition का नाम है, कि उसको हम लोग ब्रोग्स का नाम देते हैं, ब्रोग्स जस नाम है decorative edition का और मेरी collection में सबसे जादा ब्रोग्स ही है, यह आपके style में एक extra look add कर इसको आप dress up dress down दोनों ही कर सकते हैं, इवन के jeans के साथ भी बहु जो है ब्रोग्स ले सकते हैं, मेरी जो सबसे फेवरिट टाइप है जूतों की वो ब्रोग्स है, I love ब्रोग्स जो चोथे नमबर पर हमारे पास जूते हैं, वो है monk strap, monk strap जो है single monk strap भी, double monk strap भी होते, यह थोड़े से unique और stylish जूते हैं, इसको आप almost all occasions पे पहन सकते हैं, नमबर fifth जो है वो category हमारे पास है loafers, अगर आप थोड़ा सा loafers पहले हम यह समझते थे कि शायद यह old age लोग पहनते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, loafers जो है वो अभी तक काफी stylish हैं और उसको तकरीबन सारे outfit का हिस्सा बनाया जाता है, summers के लिए बहुत जबरदस्ट option है, खासकर जब आ relaxed और comfortable जूते होते हैं, ट्रैवलिंग में जो हम prefer करते हैं वो loafers को करते हैं, अगर किसी मीटिंग वगारा में आप जा रहे हैं एरपोर्ट पे, क्यूंकि इसको उतारना और पहनना बहुत असान होता है, number six, number six जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, वो है the Chelsea boot, इसकी जो side पर ह plastic होती हैं, जो के role play करती हैं, हम जो है easily इसको पहन सकते हैं और उता सकते हैं, very neat and clean look देता है, इसको हम formally और casually दोनों ही occasions में पहन सकते हैं, and number eight is lesser boots, अगर आप जो है weekend का program है, और आप जो है थोड़ा सा chill करना चाहते हैं, और थोड़ी से elegant look देना चाहते हैं, और थोड़ा सा आप sharp नजार आना चाहते हैं, तो आप जो है lesser boot भी अपनी collection में रखें, number eight is driving shoes, driving shoes इसको slip on भी कहते हैं, क्योंकि इसकी बनावत इस तरह से की जाती है, कि इसको असानी से पहना जाए, और इसका soul थोड़ा grippy होता है, ताकि आपकी grip during driving जो है वो रहे, और comfort इसको थोड़ा सा इस तरह से style किया जाता है, कि breathable हो, अब वो सिफ driving तक ही महदूद नहीं है, आप उसको shorts के साथ पहन सकते हैं, outing के लिए अगर बाहिर जा रहे हैं, फिर भी moccasin और driving shoes को अपने style का हिसा बना सकते हैं, now it's not limited to only for drivers, number nine is sneakers, यह आपको casual और cool look देते हैं, पहले जो है sneakers सिफ जो आता था, यह आउटिंग के लिए लोग पहनते थे, लेकिन अब sneakers, अच्छी quality के sneakers को हम बहुत सारे outfit का इससा बना सकते हैं, even के लोग अब उसको suits के साथ भी पहन रहे हैं, last but not the least is trainers or athlete shoes, athlete shoes और training shoes और joggers भी हम इनको कहते हैं, training shoes को कुछ इस तरह से बनाया जाता है कि उसमें आप comfortable रहें, style के साथ comfort को भी मदे नज़र रखा जाता है, that's all guys, I hope के आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, अगर इसी तरह की और वीडियो देखना चाहते हैं, तो please मेरे चैनल को like, subscribe और share करना मत भूलिएगा, तब तक के लिए stay happy, stay blessed and stay stylish.